Hello everyone, last question के अंदर हम लोगों ने इस वाले फर्स्ट पार्ट को डिस्कस किया था, ठीक है, लास्ट लेक्चर के अंदर। अब हम लोग इस वाले बी पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं। अब इस बी पार्ट में मैं उतना लेंदी नहीं करूँगा, इसको छोटे से मेथड के थ्रू बता दूंगा मैं, ठीक है। आप इसको इस तरीके से समझिएगा। देखिए यहाँ पे क्या होगा कि ये जो टू एम मास है, ये टू एम मास का जो कोफिशिएंट ऑफ friction है वो वन बाय फाइव है, तो म्यू टू जो है वो है वन बाय फाइव जो कि आगे चलेगा, ठीक है ना, और म्यू वन जो है वो है टू बाय फाइव। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये जो म्यू वन है, ये, ये वन के, ये जो फर्स्ट वाला ब्लॉक है, इसका जो कॉफिशिएंट ऑफ friction है, कॉफिशिएंट ऑफ friction इसका टू बाय फाइव है। इस टू बाय फाइव से अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो यह आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर, और म्यू टू का जो कोफिशिएंट ऑफ friction है वो जीरो पॉइंट टू। तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये अगर यहाँ पे friction नहीं होता, ये स्मूथ सरफेस होता, तो ये भी जी साइन थीटा से होता जा रहा होता, ये भी जी साइन थीटा से नीचे जा रहा होता। बट अब दोनों ही अलग-अलग इस एक्सेलरेशन से मूव करेंगे, क्योंकि दोनों ही, दोनों का ही ऊपर friction ऊपर लग रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, और friction की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है कि किसका एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा, है ना। अदरवाइज अगर ये स्मूथ सरफेस होता तो दोनों ही सेम एक्सेलरेशन से मूव कर रहे होते हैं। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो क्योंकि, क्योंकि जो ए ब्लॉक है उसका कोफिशिएंट ऑफ friction ज़्यादा है, कोफिशिएंट ऑफ friction ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये हो गया कि भाई जो ए ब्लॉक है, acceleration of A block is less than acceleration of B. Acceleration of A is less than acceleration of B. It means, it means both blocks are moving with different acceleration. दोनों ब्लॉक अलग-अलग एक्सेलरेशन से मूव कर रहे होते होंगे, ठीक है ना। अब वो क्या एक्सेलरेशन होगा वो हमें देखना होगा। देखिए, ये हम मान के चल रहे हैं इनिशियली जो हम ये वाली बात कर रहे हैं, ये तब बात कर रहे हैं जब हम ये मान के चल रहे हैं कि दोनों ही इंडिपेंडेंट मूव कर रहे होंगे, ठीक है ना। तो इंडिपेंडेंट मूव कर रहे होंगे तो इस कंडीशन में ये होगा, ठीक है। अब वैसे भी हमारा ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है और उस कंडीशन के अकॉर्डिंग ये दोनों ब्लॉक अलग-अलग मूव कर रहे हैं और अलग-अलग मूव कर रहे हैं तो दोनों का अलग-अलग एक्सेलरेशन होगा। तो हम बात करते हैं for block B, B block के लिए अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये होगा टू एम, इधर जो फोर्स लगेगा वो two M G sine thirty seven degree, इधर जो friction फोर्स लगेगा वो लगेगा म्यू टू इंटू एन, इधर लगेगा two M G cos thirty seven degree और यहाँ पे लगेगा नॉर्मल रिएक्शन फोर्स। तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये हो जाएगा two M G sine thirty seven degree minus mu two into N is equal to two M into acceleration of B block. ठीक, two M G sine thirty seven की वैल्यू हो जाएगी three by five mu two, mu two की वैल्यू, म्यू टू की वैल्यू कितनी दे रखी है यहाँ पे वन बाय फाइव, और यहाँ पे हो जाएगा two M G cos thirty seven degree, this is the normal force, two M acceleration of B, two M से ये टू एम कट गया, ये टू एम कट गया, यहाँ पे जी की वैल्यू टेन हो जाएगी और यहाँ पे three by five, that is equal to one by five, और यहाँ पे जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे जी की वैल्यू टेन और cos thirty seven four by five, that is equal to acceleration of B. ठीक, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव ये टू और यहाँ जाएगा सिक्स और यहाँ पे हो जाएगा two eight by five, that is equal to acceleration of B, और ये हो जाएगा पाँच thirty, thirty minus eight that is equal to twenty two by five, this is the acceleration of B, और इसकी वैल्यू आ रही है four point four metre per second square, this is the acceleration of B, ये is the acceleration of B. ठीक, ऐसे ही हम बात करेंगे for acceleration of A, acceleration of A for block A acceleration क्या होगा देखते हैं। यहाँ पे हमने एक ब्लॉक बना लिया ए, और यहाँ पे इसका मास कितना है यहाँ पे स्मॉल एम, और स्मॉल एम तो नीचे की ओर फोर्स लगेगा M G sine thirty seven degree, opposite direction में friction लगेगा that is equal to mu one into N, यहाँ पे लगेगा M G cos thirty seven degree normal reaction force. ठीक है, M G sine thirty seven degree minus mu one into N is equal to M one M into A, acceleration of A. ठीक, M G sine thirty seven three by five minus mu one की वैल्यू हो जाएगी टू बाय फाइव और M G cos thirty seven degree और M acceleration of A, M M M cut गया, G into three by five Minus two by five G और यहाँ पे four by five acceleration of A. तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो यहाँ पे ये फाइव टू पे कट जाएगा, यहाँ सिक्स माइनस ये फाइव टू पे कट कट देगा और ये हो जाएगा sixteen by five acceleration of A. तो यहाँ पर अगर आप देखें तो six minus three point two, this is the acceleration of A, that is two point eight metre per second square, this is acceleration of A. तो फर्स्ट वाला बॉडी जो होगा वो two point eight metre per second square X A body जो होगी वो two point eight metre per second square acceleration से मूव करेगी और बी बॉडी जो है वो four point four metre per second square acceleration से मूव करेगी। और ये दोनों ही बॉडी अलग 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 एक्सेलरेशन से मूव करेंगे, सेपरेट होकर मूव करेंगे। आई होप आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और ये चीज़ मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था। Thanks for watching this video. और वैसे भी आप देखें यहाँ पे acceleration of B is greater than acceleration of A, so both blocks are moving move separately. Thanks for watching this video and, uh, please subscribe the channel for watching this type of video. Okay, bye.